भटूरे बनाने के लिए दो से तीन कप मैदा के अंदर नमक, बेकिंग पाउडर और खट्टा वाला दही डाल करके हम उसको अच्छे से मिला लेंगे। फिर पानी डाल करके उसको एक स्मूथ बैट, स्मूथ डो में उसको गूँथ लेंगे और अच्छे से उसको गूँथेंगे ताकि हमारे भटूरे जो है वो सॉफ्ट बने। उसके बाद में एक से दो चम्मच तेल डालेंगे और तेल डाल करके उसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा ग्लेस आ जाए। और फिर उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसको ढक करके हम एक तरफ़ को रख देंगे। तब तक हम ये सारे इंग्रेडिएंट्स जितने भी हैं वो ये सब हम अपने पास रख लेंगे सारे के सारे जितने भी हैं। उसके बाद एक जार के अंदर हम प्याज और लहसुन और थोड़ी सी अदरक डालेंगे और उसकी पेस्ट बना लेंगे और मिर्ची भी। और उसके बाद इसमें पानी डाल करके उसका अच्छे से एक पेस्ट बना लेंगे। उसके बाद हम कुकर के अंदर अपने भिगोए हुए छोले डालेंगे। उसके अंदर दो तेज पत्ता डालेंगे और एक बड़ी इलायची डालेंगे, दालचीनी के टुकड़े और इसमें थोड़ी सी लौंग और काली मिर्ची, दो एक स्लिट करी हुई ग्रीन चिली, थोड़ा सा इसमें कोरिएंडर और नमक डाल देंगे और उसके बाद इसमें थोड़ा सा लहसुन और अदरक डाल डाल देंगे इसके अंदर। उसके बाद इसमें ये ढक्कन लगा कर के इसको छोले पकने तक इसको पका लेंगे और फिर इसके बाद खोल कर इसे चेक करेंगे कि हमारे छोले पक गए हैं या फिर नहीं पके हैं। एक दूसरे कुकर के अं, अंदर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, इसमें दो तेज पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा जो प्याज है पहले जो हमने काट के रखा था उसको उसके अंदर डाल देंगे, हींग डालेंगे और उसके बाद इसमें जितने मसाले होते हैं हल्दी नमक, हल्दी मिर्च, धनिया सब डाल करके इसको अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम अदरक, लहसुन, मिर्ची और का पेस्ट डालेंगे और उसके बाद इसमें काला नमक और गरम मसाला डाल करके इसे अच्छे से भून लेंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और उसको थोड़े ढक देंगे। उसके बाद इसमें उबले हुए जो छोले थे हमारे हम वो डालेंगे और उसके बाद उसको अच्छे से मिला लेंगे। और उसके बाद एक तरफ हम तड़का तैयार करेंगे, देसी घी डालेंगे, उसमें मिर्ची डालेंगे, अदरक डालेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। अभी तड़का हम अपने छोलों के अंदर डाल देंगे। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर से इसमें धनिया डालेंगे और फिर एक तरफ हम पनीर के अंदर धनिया और लाल मिर्ची, प्याज डाल देंगे और ये देखिए हमारे सारे छोले तैयार हैं। और फिर हम भटूरे के लिए एक लोहे का कटोरी बनाएँगे, उसके अंदर हम अपनी फिलिंग भरेंगे और उसको अच्छे से बंद कर देंगे। और फिर इसके बाद तेल लगा के उसे थोड़ी देर के लिए अच्छे से हल्के हाथों से उसको हम बेल लेंगे ताकि वो फट ना जाए। और थोड़ा सा सूखा आटा लगाने से वो फटता भी नहीं है और फिर थोड़ा क्रिस्पी क्रिस्पी भी बन जाता है। फिर हम अपने भटूरे को अपने तेल में डाल देंगे और उसको अच्छे से हम तल लेंगे। फिर हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। अपने छोले मम्मी ने मेरे सर्व कर दिए थे और हमारा साइड से भटूरा रखा था, थोड़े से प्याज वगैरह सब रख दिए थे, ऊपर से मम्मी ने धनिया से गार्निश करा था और ये मम्मी ने बाइट बनाया था हम लोगों के लिए, ऑब्वियसली आपके लिए। और आप देख सकते हैं ये मम्मी ने रेडी कर दिया।